हेलो साथियों, नमस्कार। मैं अमित फ्रॉम LearnoHub आप सभी का स्वागत करता हूं। LearnoHub the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं Maths, एसएसटी, Science जैसे सब्जेक्ट, वो भी एकदम फ्री में, एट LearnoHub.com। तो देखिए, जैसा कि हम स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, आज की वीडियो में Ncert Exercise 10.1 और 10.2 के Questions फिनिश करने वाले हैं। तो इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं और साथ ही साथ मुझे उम्मीद है कि आपने सर्कल्स का Introduction वाला वीडियो ज़रूर देखा होगा। वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप उसको पहले ज़रूर देख लें, उसके बाद एक्सरसाइज सोल्व कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, Questions हमारे सामने हैं, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो जी, ये फर्स्ट और सेकंड ये क्वेश्चन हमको दे रखा है। फर्स्ट वाले में क्या बताया हुआ है, how many tangents, how many tangents can a circle have. एक सर्कल के पास कितनी टेंजेंट्स हो सकती हैं। अब देखो जी, ये सर्कल है, टेंजेंट कैसी होती है, एक लाइन जाएगी जो कि सर्कल को टच करते हुए जाएगी, क्लियर है। और सर्कल अपने आप में इन्फिनिटी पॉइंट से मिलके बना होता है। भाई बहुत सारे यहाँ पर ऐसे पॉइंट पॉइंट्स हो गए, उनको मिलाया गया होगा तभी तो जाके सर्कल की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। तो इसी प्रकार यहाँ से हर एक पॉइंट से एक टेंजेंट जा सकती है, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। तो यहाँ से हम ये बताएंगे कि यहाँ से भाई कि इन्फिनिटी टेंजेंट जो है ड्रॉ हो सकती है, infinite tangents can be drawn, clear है। चलिए अब देखो, ये जो सेकंड क्वेश्चन है हमारा, ये फिल इन द ब्लैंक्स का है, इसको भी देखते हैं भाई। देखो फर्स्ट पार्ट में क्या बताया, a tangent to a circle intersect it in कितने पॉइंट्स पर। जो टेंजेंट होती है, जैसे कि हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में अभी देखा, कोई भी टेंजेंट होगी सर्कल को केवल एक इस पॉइंट पर ही, ओनली वन पॉइंट, केवल एक ही पॉइंट पर उसको इंटरसेक्ट करती है वो, ठीक है। तो ओनली वन पॉइंट, ठीक है जी। चलिए सेकंड पार्ट क्या है इसका, देखो अ लाइन इंटरसेक्टिंग, एक लाइन जो है इंटरसेक्ट कर रही है सर्कल को इन टू पॉइंट्स, दो जगह पर, दो पॉइंट्स पर अगर काटे उस लाइन को क्या बोलते हैं। मान लेते हैं भाई ये कोई लाइन गई, एक पॉइंट पर ये कट कर दिया, एक पॉइंट ये कट कर दिया, तो उसको क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं सेकेंट। सेकेंट उसका नाम होता है, क्लियर है। अब देखिए जी, अगर थर्ड वाले पार्ट की बात करें, अब अपना थर्ड पार्ट क्या दिया है जी, a circle can have Dash parallel tangents at the most, ज्यादा से ज्यादा कितनी पैरेलल टेंजेंट्स सर्कल के पास में हो सकती है। मान लेते हैं भाई एक तो टेंजेंट ये रही हमारी, दूसरी टेंजेंट अगर यहां से गुजार देते हैं ऐसे करके, तो देखिए पैरेलल का मतलब होता है बिल्कुल पैरेलल है, ठीक है, उन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो सेम है। अगर इस पोजीशन में है तब भी दो ही आएंगी, इसको अगर थोड़ा घुमा के ऐसे कर देते हैं तब भी दो ही आती हैं। देखिए कैसे कह रहा हूं मैं, कुछ सर्कल्स की फॉर्मेशन यहाँ पे ऐसे बना लेते हैं। ये तो चलो ऐसे ऐसे जा रखी थी, अगर ऐसे ऐसे गुजारेंगे इनको और इस केस में ऐसे ऐसे कर देते हैं भाई, इस केस में कैसे करें, इनको ऐसे कर दो, तो एट मोस्ट मतलब एक टाइम पर ना, एक टाइम पर हमको केवल दो ही पैरेलल टेंजेंट्स मिल सकती हैं, करेक्ट है। चलिए तो यहां से can have two parallel tangents at most, ठीक है जी, एक टाइम पे दो ही यहां पर हमको पैरेलल चीजें मिल सकती हैं, क्योंकि टेंजेंट कैसी होती है, इसकी बाउंड्री को, इसके केवल एक पॉइंट को टच करते हुए जाती है। अगर मान लिया कि टेंजेंट हमारे पास में ऐसे पढ़ने को आती कि भाई सर्कल के अंदर से भी पास हो रही है, तब तो बोल सकते थे कि भाई दो से ज़्यादा मिल सकती है हमारे पास में, बट एक टाइम पे दो ही मिलेंगी, क्लियर है, जो आपस में पैरेलल होंगी। चलो अब देखो जी फोर्थ पॉइंट क्या बोलता है, द कॉमन पॉइंट, एक वो common point of a tangent, common point tangent का टू द सर्कल, सर्कल के साथ में इज कॉल्ड, उसे क्या बोलते हैं भाई। देखो दोनों का टचिंग पॉइंट है, यानी कि दोनों यहाँ पर कैसे हो रहे हैं, कॉन्टेक्ट में आ रहे हैं। तो ऐसा पॉइंट जहां पर सर्कल और टेंजेंट कैसे आए, कॉन्टेक्ट में आए, ठीक है जी, कॉन्टेक्ट में आ गए, तो उस पॉइंट को नाम दे दिया गया द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है जी। चलो तो इसी के साथ ये पार्ट हमारा समाप्त होता है। तो देखिए इसी के साथ नेक्स्ट पार्ट हमारे सामने है, तो चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो जी इसमें बता रखा है अ टेंजेंट पी क्यू, तो सबसे पहले तो टेंजेंट खींच लीजिए भाई पी क्यू, किधर, at point P of a circle, ये हमको दे रखा है जी सर्कल, ठीक है। अब इस सर्कल पर कहीं कोई पॉइंट ये पी मान लेते हैं भाई, पी मान लिया। चलिए at point P of a circle, circle के किसी पॉइंट पर रेडियस है 5 centimetre, okay, meets the line through centre O, centre है इसका ओ, ओ सेंटर है और ये मान लेते हैं भाई पी क्यू, पी क्यू उस, उसने जो है बताई है टेंजेंट है, क्लियर है। चलो a tangent P Q at a point P of a circle, radius इतनी है, meets the line through O. ये किस लाइन से मीट करती है, ये लाइन से मीट करती है थ्रू सेंटर ओ।
ठीक है, at a point Q, Q point से ये मिल जाती है, सेंटर ओ से एक लाइन आ रही है, ठीक है जी। So that O Q, O Q हमको दे रखी है कितनी, 12 सेंटीमीटर, ये 12 सेंटीमीटर दे रखी है हमको। Length P Q, P Q की लेंथ हमको फाइंड करनी है, पी क्यू की लेंथ। यहां से इसको ज्वाइन कर दिया भाई, ठीक है। और इसमें रेडियस भी हमको दी हुई है, देखिए एक पॉइंट सर्कल की बाउंड्री पर है और एक सेंटर है, तो ये क्या हो जाएगी, रेडियस हो जाएगी। और रेडियस हमको कितनी दे रखी है, देखो 5 सेंटीमीटर दे रखी है, 5 सेंटीमीटर हमको दे रखी है। और Introduction में हमने देखा है कि भाई सर्कल हो और अगर कोई टेंजेंट आ रखी है तो जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है वहां से जो सेंटर है सर्कल का, वहां से कोई ऐसी लाइन खींच दी जाए तो ये एंगल हमारा कितने का बन जाता है, 90 डिग्री का बनता है। बनेगा कि नहीं? चलो अब देखिए यहां से क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई triangle P O Q, P O Q के अंदर या पी क्यू ओ, इसमें हम क्या लगवा सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम। अगर पाइथागोरस थ्योरम इसमें हम लगवा सकते हैं तो फिर ठीक है भाई, फिर तो कुछ बात ही नहीं रह गई। अब देखो इसमें लेंथ पी क्यू की फाइंड करनी है ना, बहुत अच्छे। 90 के सामने वाली साइड कौन सी होती है, हम सभी जानते हैं, हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, ठीक है। तो यहां से ओ क्यू का स्क्वायर किसके बराबर होगा, पी क्यू के स्क्वायर के प्लस ओ पी स्क्वायर के। अब हमको हाइपोटेन्यूज दे रखा है और ओ पी दे रखा है, पी क्यू अपने को निकालना है। इसके ओ क्यू की वैल्यू दे रखी है 12, 12 का स्क्वायर 144 और माइनस ये कितना हो जाएगा जी, 25 होने वाला है। तो पी क्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो यहाँ पे 20 इसमें से निकाला तो 124 और 5 119, स्क्वायर उस तरफ गया तो 119 का रूट आने वाला है जी ये। और ये सेंटीमीटर में दिया है तो बिल्कुल सेंटीमीटर में ही आएगा, ठीक है जी। तो अंडर रूट 119 जो कि हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ठीक होने वाला है, ठीक है जी। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन खत्म होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखिए इसमें क्या दे रखा है भाई, draw a circle and two lines parallel to a given line. चलो सबसे पहले तो भाई सर्कल को ड्रॉ करवा लेते हैं, ठीक है। सर्कल ड्रॉ करवा लिया गया है और उसके बाद में वो क्या बोल रहा है, एंड टू लाइंस जो कि पैरेलल होनी चाहिए टू द गिवन लाइन। एक और हमारे पास में कहीं गिवन लाइन है, मान लिया कि ये कोई लाइन रही होगी ए और बी नाम से, सेंटर ओ मान लेते हैं इसका, ठीक है।
चलिए, तो इसके साथ में अभी दो लाइन्स हमको और पैरेलल ड्रॉ करवानी है। कैसे करवाएंगे जी, देखो, जो कि कैसी होनी चाहिए, एक तो होनी चाहिए उसमें से tangent and the other is secant. एक होनी चाहिए टेंजेंट, एक होनी चाहिए सेकेंट। कैसे ड्रॉ करवाएंगे देख लेते हैं भाई। देखिए सबसे पहले इसमें क्या करवाएंगे, देखो ए बी जो है ना, ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करवा देंगे। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है, किसी का भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करवाने के लिए, ठीक है, क्या करते हैं देखो, जितनी भी लेंथ है, टोटल जो लेंथ है उसकी आधे से ज़्यादा, थोड़ी सी आधे से ज़्यादा दूरी मानेंगे और कंपास की नोक इधर रखेंगे, पेंसिल से एक कट इधर लगा दिया, यानी कि आर्क इधर लगा दी। सेम इसी पॉइंट से एक इस तरफ लगा देंगे, अपोजिट साइड इसके लगा दिया, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से एक बार इधर, एक बार इधर, करेक्ट है। चलो सेम वही चीज़ क्या करनी है, जो अपने कंपास है, कंपास की नोक इधर रखेंगे ऊपर वाले पर और पेंसिल से एक आर्क ये यहाँ से ऐसे कट हो जाएगी। दूसरा, एक बार अगर इस वाले पॉइंट पर कट करवा दे तो एक बार इस वाले पॉइंट से ऐसे कट करवा देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार दोनों पॉइंट से जो हमने आर्क्स लगाई है एक दूसरे के वो कर जाएंगे कट, कर गई, ठीक है। यहां से दो पॉइंट हमको मिल जाएंगे, दो पॉइंट हमको यहां से मिलने वाले हैं। अब इस लाइन को ना इसे ज्वाइन करवा दीजिए ऐसे करके, ठीक है। इस लाइन को इन दो पॉइंट से यहां से हमको एक लाइन मिल जाएगी, मिल गई भाई। चलो अब देखिए जरा, इसको लिख लेते हैं भाई। चलो ये तो इसमें आ ही जाएगा ना परपेंडिकुलर बाइसेक्टर में, ठीक है। अब ये एक लाइन हमको अभी मिल चुकी है। चलो इसको एक काम करते हैं, सी पॉइंट इसको मान लेते हैं और डी पॉइंट इसे मान लेते हैं। क्या मान लिया? चलो अब हमारे पास में इस लाइन का ये एक सेगमेंट है बीसी। अब बीसी का जो है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करवा दीजिए दोबारा से, करवा देंगे कि नहीं? ठीक है भाई। अगर बीसी का भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करवाएंगे तो सेम वही चीज जो हमने यहाँ पे की थी वो अब इधर करनी पड़ेगी, ठीक है भाई। इतनी ये टोटल है, इसकी आधे से थोड़ी सी ज्यादा लेके एक आर्क इधर लगवा देंगे भाई, सेम इसी पॉइंट से एक बार इधर, फिर इस पॉइंट से एक इधर लग जाएगी, एक इधर लग जाएगी, लगेगी कि नहीं? चलो इन पॉइंट्स को आपस में मिला देंगे। मिला दिया कि नहीं मिलाया? ठीक है भाई, अगर इतना मिल चुका है तो बहुत अच्छी बात है। देखो यहां से लेके यहां तक कंपास से क्या करेंगे, यहां से लेके इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक की ये जो टेंजेंट है, देखिए टेंजेंट कैसी होती है, सर्कल को जो टच करते हुए जाए वही तो होती है टेंजेंट। ठीक है भाई, यहां से लेके यहां तक की ये जो डिस्टेंस रहेगी ना, इसको मेजर कर लेंगे कंपास से, कर लिया। सेम उसी से यहां पर कंपास रख के इस पॉइंट पर, लेट से इसको नाम दे देते हैं ई पॉइंट, यहां से एक कट ऐसे लगा देंगे, जहां पर भी कट होगी एक पॉइंट हमको ये मिल गया, एक पॉइंट हमको ये मिल गया। अब इनको करवा देंगे जी ड्रॉ, तो ये मिल जाएगी अपने को टेंजेंट। क्लियर है? लेट से ये टेंजेंट हमारी पी एस बन गई, बन गई। फिर उसके बाद में देखो क्या करना है। सेकंड क्या होती है, सेकंड होती है सर्कल को कहीं पर भी मतलब दो पॉइंट्स पर वो काटती है। ठीक है, चलो अब यहां से इस पॉइंट से कितनी भी डिस्टेंस ले लीजिए, इतनी इतनी या इतनी, कितनी भी ले लीजिए आप, जितनी डिस्टेंस यहां से लेके यहां तक लेंगे कट लगा लो, सेम उतनी ही डिस्टेंस यहां से लेनी है, वहां कट लगवा देना है। लग गया कट। अब ये दो पॉइंट अपने को मिल जाएंगे यहां पे, इन दो पॉइंट्स को ऐसे खींच देना। ठीक है, इसे पी एस माना था, इसको एम और एन मान लेते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप कोई भी लाइन हमको दे रखी है और सर्कल दे रखा हो तो ऐसे करके हम इसको ड्रॉ करवा सकते हैं। ठीक है जी, अब स्टेप्स में इसके क्या लिखें देखो, चलिए ए बी का बाइसेक्टर हमने लिखवा ही दिया था, क्या कोई पॉइंट छूटा है इसमें? जी नहीं। ठीक है जी, देखो बी सी का बाइसेक्टर हमने करवाया था, फिर उसके बाद में मेजर करनी है हमको, मेजर डिस्टेंस कितनी, सी डी, सी से लेके जो डी पॉइंट है ना, सी डी डिस्टेंस जो है मेजर कर लेंगे, and with the length of C D, C D he length से ई पॉइंट से एक आर्क लगाएंगे, arc from E point, E point से एक आर्क लगा देंगे, लगा दी। इसको भी कोई नाम दे दे क्या इस पॉइंट को, इसे टी नाम दे देते हैं। ठीक है, अब देखिए जो इन दोनों से हमने ये जो आर्क लगी है ना, अब इस आर्क वाली जगह को डी से जो है आपस में ज्वाइन करवा देंगे। Arc made through point E, E point की सहायता से जो हमने आर्क बनाई है उसको क्या करवा देंगे, ज्वाइन करवा देंगे, ज्वाइन टू उसे डी से ज्वाइन करवा देंगे और उसको आगे तक बढ़ा देंगे, ये पूरी लाइन बन जाएगी हमारी यहाँ से। ठीक है, तो एक ये तो मिल, हमको मिल जाएगी टेंजेंट। ठीक है, मिल गई जी। अब सेम उसी प्रकार अगर हम देखें यहां से आप लोग लिख लेना कि भाई कुछ लेंथ ले लेते हैं भाई from point D, point D से कुछ लेंथ ले लेंगे, जितनी मर्जी आप चाहो उतनी लेंथ ले सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में अब देखिए हमको एक आर्क बनानी पड़ेगी, and make arc from point T, T point से सेम उसी लेंथ से एक आर्क हम बना देंगे, बना देंगे। अब क्या करेंगे, अब ये जो कटिंग पॉइंट है इधर, इसको W मान लेते हैं। चलो जो हमारा आर्क वाला पॉइंट है जो कि W हमने माना हुआ है, उसको ज्वाइन करवा देना भाई, ज्वाइन टू ये पॉइंट, ये यहां से जो हमने जो लेंथ ली थी ये वाली, इसको क्या माने, इसे क्या माने, टी इधर लिया कि हाँ टी ले रखा है, इसे वी मान लेते हैं। भाई जो डिस्टेंस ली थी ना, इसको भी तो यहाँ से हल्का सा कट करेंगे कि नहीं, ठीक है। तो ये जो कटिंग वाला जो पॉइंट था इसको हमने वी मान रखा है, तो ज्वाइन टू वी। सो इस प्रकार हमको यहाँ से एक सेकंड भी मिल जाएगी। सेकंड क्या होती है कि भाई जो सर्कल को दो पॉइंट पर काटे, ठीक है। और ऐसी देखिए डायमीटर जो होता है ना, इसका डायमीटर को भी हम सेकंड बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए भाई ऐसी लाइन जो कि भाई देखिए सर्कल में क्या होता है, डायमीटर ऐसा होता है ना बिल्कुल जो सेंटर से पास होता है। अब इसमें क्या बोलेंगे, उसको भी हम सेकंड बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए तो इसी के साथ ये क्वेश्चन हमारा खत्म होता है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सॉल्व करते हैं इसको। देखिए इसमें क्या दिया हुआ है, फ्रॉम अ पॉइंट क्यू, कोई भी एक पॉइंट क्यू है, the length of the tangent of a circle. तो सबसे पहले तो भाई इसमें सर्कल बना लीजिए फटाफट। सर्कल बना लिया है, एक पॉइंट कोई यहां पर क्यू दे रखा होगा, क्यू पॉइंट से एक टेंजेंट यहां पर खींची गई है, टेंजेंट खींच चुकी है तो उसकी लेंथ हमको बता रखी है, the length of the tangent is 24 centimetre, ठीक है। तो 24 सेंटीमीटर तो इसकी हमको मिल गई length. And the distance of Q from centre, centre से अगर देखा जाए, सेंटर से जो है इसकी डिस्टेंस दे रखी है 25, सेंटर इसका ओ मान लेते हैं। The radius of the circle, अब रेडियस की वो बात कर रहा है जी, ये रेडियस है उसकी, ठीक है। अब ये रेडियस है तो देखो टेंजेंट और सेंटर से जो लाइन जाती है उनके बीच में हमेशा एंगल बनता है कितना, 90 डिग्री का। तो 90 डिग्री का ये एंगल बनता है। तो क्या अब हम यहां से पाइथागोरस थ्योरम लगवा सकते हैं? इसको पॉइंट मान लेते हैं, जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है इसको ए पॉइंट मान के चलते हैं। क्लियर है इतना? चलो अब देखिए जरा, triangle A O Q, A O Q में हम क्या कर रहे हैं, पाइथागोरस थ्योरम लगवा देते हैं भाई। 90 के जस्ट अपोजिट जो रहती है वो होता है हमारा हाइपोटेन्यूज। तो यहां से भाई ओ क्यू का square is equal to A O square के प्लस में ए क्यू स्क्वायर के ऐसे रहने वाला है। रेडियस हमको फाइंड करनी है जो कि है A O. O Q, O Q हमको 25 दे रखी है, 25 25 625, ये इधर माइनस का हो जाएगा। ए क्यू, ए क्यू हमको दे रखा है 24, 24 जब और 24 24 होते हैं 576। क्लियर है जी। 25 ये और 24 ये, ये हो जाएगा हमारा 49। ओ ए स्क्वायर या ए ओ स्क्वायर लिख लो, ये हो जाएगा 49। ये हो गया। यहां से हम निकाल सकते हैं, स्क्वायर रूट जाएगा इधर, ये 7 हो जाएगा भाई, और ये सारी सेंटीमीटर में है तो ये भी सेंटीमीटर आ गई। तो ए ओ जो कि रेडियस है ये हमारी आ चुकी है 7, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है जी, तो ये क्वेश्चन हमारा खत्म हुआ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सॉल्व करते हैं इसे। तो देखिए इसमें क्या दिया हुआ है भाई, in the given figure, figure ऐसी कुछ दे रखी है, देख लीजिए। If TP and TQ, TP और टीक्यू हमको क्या दे रखे हैं, टेंजेंट्स दिए हुए हैं, are two tangents to a circle with centre O, centre O दे रखा है, पी ओ क्यू हमको दे रखा है 110 डिग्री का। तो P T Q, P T Q ये एंगल अपने को फाइंड करने का है। ठीक है जी, ऑप्शन दे रखे हैं भाई। अब देखो जरा, हम जानते हैं कि भाई जो टेंजेंट्स होते हैं उधर एंगल कितने का बनता है, रेडियस के साथ में 90 90 का बनता है, इतनी चीज हम जानते हैं। चलो जी, यहां से एक चीज क्लियर हो जाती है कि ओ पी टी क्यू ये क्या बन रहा है, हमारा क्वाड्रिलेटरल बन रहा है। क्वाड्रिलेटरल है, इसका मतलब angle O plus angle P plus angle T plus angle Q कितने के हो जाएंगे भाई, 360 के होने वाले हैं क्या? बिल्कुल हो जाएंगे भाई। चलो अब देखो जी, तो ये हमारा कितने का आ जाएगा, देखो ये हमारा आने वाला है कितना, 90 और 90 कितना हो जाएगा, 180। ठीक है, एंगल टी है ना ये, तो 360 में से माइनस हम करवाने वाले हैं कितना, देखिए 90 तो ये वाला है और ये 110 यानी कि 200 तो ये हो गया, 200 और 90 ये, तो यानी कि 290। एंगल टी हमारा कितना हुआ जी बताओ, एंगल टी हमारा हो जाएगा कितना, 70।
70 होने वाला है। क्लियर है? तो 70 इधर किधर है भाई, ये रहा। देखिए ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाता है। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन फिनिश होता है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो भाई क्या दे रखा है, if tangents P A and P B, दो टेंजेंट्स अपने को दे रखी है पी ए और पी बी नाम की, फ्रॉम अ पॉइंट पी, एक पी पॉइंट से टेंजेंट खींची गई है भाई, ठीक है, to a circle with centre O. अब ये मान लेते हैं भाई इसका सर्कल, सर्कल मान लिया, ये सेंटर हो गया इसका, और यहाँ कोई पॉइंट पी रहा होगा, यहां से इस पर ये ऐसे टेंजेंट्स ड्रॉ करवा दी गई, ठीक है भाई। चलो पी ए और पी बी नाम की, चलिए ए पॉइंट इसको मान लेते हैं और बी पॉइंट इसे मान लिया, ठीक है। चलिए are inclined to each other, ये दोनों जो टेंजेंट्स है एक दूसरे के ऊपर ऐसे इंक्लाइंड है at an angle of 80 degree. कैसे इंक्लाइंड है, जैसे कि भाई वो एंगल बनाएगी 80 डिग्री का, ठीक है यहां तक। चलिए अब देखिए पूछता क्या वो, then angle P O A is equal to कितना होगा। देखिए जरा, ये सेंटर ओ है, इनको ज्वाइन कर दीजिए, ठीक है, ज्वाइन कर दिया। चलो अब देखिए उसने पूछा है पी ओ ए, यानी कि पी ओ ए यानी कि ये एंगल वो कौन से वाला है, ये उसने पूछा है, ठीक है जी। चलो अब देखिए जरा, यहां से अपने पास में दो ट्रायंगल्स बन जाते हैं, ठीक है जी। तो सबसे पहले तो इन दोनों ही ट्रायंगल्स को क्या करवाएंगे, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करवा देंगे। क्लियर है। चलो in triangle A O P and triangle P O B, ठीक है जी, ये दो ट्रायंगल हमारे पास में है। सबसे पहले यहां पर देखने को मिलता है कि भाई ओ पी और ओ पी दोनों में है कैसा है, कॉमन है, करेक्ट है जी। और हम जानते हैं कि भाई जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट होता है, किसका पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, रेडियस का और टेंजेंट का, वहां पर एंगल कितने का बनता है, हमेशा 90 डिग्री का बनता है, है कि नहीं। चलो तो यहां से हम लिख सकते हैं कि भाई angle A is equal to angle B के रहने वाला है, क्यों, क्योंकि ईच 90, ठीक है, या फिर ऐसा लिख सकते हैं कि angle made on the point of contact, ठीक है जी। चलिए अब देखिए जरा, तीसरी चीज हमको यहां से क्या मिल सकती है, दोनों ही ट्रायंगल्स में हम देख सकते हैं कि जितना ओ ए है उतना ही क्या है ओ बी, क्योंकि दोनों ये कैसी हैं, रेडियस हैं भाई, ठीक है। तीन चीजें अपने को मिल चुकी हैं। 90 डिग्री के सामने वाली जो साइड होती है हाइपोटेन्यूज बोलते हैं उसको, बिल्कुल बोलते हैं जी। तो यहां से A O P congruent proof हो चुका है किसके, पी ओ बी के, हो गया इतना by R H S congruency rule. इतनी चीज क्लियर है भाई। चलो राइट एंगल आ रहा है, उसके सामने वाली साइड कौन सा हाइपोटेन्यूज आ रही है और एक अलग से और साइड आ रखी है, तो इसलिए आर एच एस से ये हो जाएंगे हमारे कॉन्ग्रेंट। इसको मान लेते हैं एंगल वन, इसे मान लेते हैं एंगल टू। दोनों ट्रायंगल हमारे पास में क्या है, कॉन्ग्रेंट है, तो इसका मतलब हम लिख सकते हैं कि angle one is equal to angle two के होगा। क्यों होगा भाई? बिकॉज ऑफ सीपीसीटी से। सीपीसीटी से इन दोनों एंगल्स को हम बराबर प्रूफ करवा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जरा, यहां से अगर आप देखें कि पूरा ये जो एंगल ए ओ बी है ना, ये पूरा एंगल ए ओ बी, ये पूरा एंगल कितने एंगल्स में बटा हुआ है, एंगल वन और एंगल टू में, ठीक है। चलो अगर ऐसा है और ऊपर हमने अभी अभी प्रूफ किया है कि भाई क्या प्रूफ किया है हमने, ऊपर अभी अभी प्रूफ किया कि ये दोनों बराबर है, ठीक है। तो यहां से हम लिख सकते हैं, देखिए इस टू की जगह हम एंगल वन पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएंगे एंगल वन और एंगल वन, यानी कि ट्वाइस ऑफ एंगल वन। ये पूरा जो एंगल आया ना हमारा एंगल ए ओ बी, ये पूरा जो एंगल ओ बनेगा ये किसके बराबर हमने प्रूफ करवा दिया, ट्वाइस ऑफ एंगल वन के। इतनी चीज क्लियर हुई। अब उसके बाद देखिए हम जानते हैं कि भाई पी ए ओ बी ये क्या है, ये एक क्वाड्रिलेटरल है हमारे पास में, करेक्ट है। चलो जहां पर angle P angle A plus angle O plus angle B, इनका सम रहने वाला है 360 डिग्री के। अगर इतनी चीज क्लियर है तो उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिए जरा ए और बी ये तो कैसे हैं, 90 का ये है, 90 का ये है, क्लियर है जी इतना। अब एंगल ओ, इस एंगल ओ को तो यहीं छोड़ दीजिए और 360 में से माइनस करवा दीजिए, एक तो ये 180 हो जाएगा, 90 और 90 180 हो जाएगा, होगा कि नहीं। चलिए और दूसरी चीज़ हम क्या करवा सकते हैं इसमें, 80 ये है, 90 90 180 और 80 ये हो जाएगा हमारा 260, क्लियर है। 260 उस तरफ जाके हो जाएगा माइनस। तो अभी हमारे पास में आ चुका है ये पूरा जो एंगल ओ है ये 100 के बराबर आ चुका है, आ गया। और एंगल ओ हमने बरा, ये एंगल ए ओ बी बोल लो या पूरा ये एंगल ओ बोल लो, एक ही चीज़ है वो। ट्वाइस ऑफ एंगल वन के है। एंगल वन की ही क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि भाई पी ओ ए अपने को निकालना है। पी ओ ए इस एंगल को हमने वन मान रखा है, करेक्ट है। चलो तो यहां से हम ये बोल सकते हैं क्योंकि भाई एंगल ओ जो है ना वो बराबर है किसके, ट्वाइस ऑफ एंगल वन के।
यहां लिख सकते हैं कि भाई प्रूव्ड अबव। अब इसकी जगह पुट कर देंगे ट्वाइस ऑफ एंगल वन हंड्रेड और एंगल वन यहां से आ जाएगा हमारा फिफ्टी डिग्री का, और we can say angle P O A is equal to fifty degree के। तो देखिए इसी के साथ हम देख सकते हैं कि हमारा ये जो एंगल है फिफ्टी डिग्री आया, तो हम बोल सकते हैं कि भाई जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा सही होने वाला है। ठीक है जी, चलिए तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सोल्व करते हैं इसे। देखिए क्या दिया गया है भाई, prove that the tangents drawn at the ends of the diameter of a circle are parallel. उनको पैरेलल हमको प्रूफ करवाना है। चलिए अब देखिए ये हमारे पास में कुछ ऐसा सर्कल दे रखा है भाई, ये बीच में कोई पॉइंट मान लिया सेंटर, करेक्ट है। चलिए अब देखिए जाहिर सी बात है कि इसके डायमीटर पर, डायमीटर यही तो होता है जी, डायमीटर के एंड्स पर जो है ये कुछ ऐसी पैरेलल्स जो है ड्रॉ हमने करवा रखी हैं जी। क्लियर है। अब इनको हमको क्या करना है, पैरेलल प्रूफ करवाना है। मान लेते हैं भाई इसको नाम दे दिया ए और बी, इसे नाम दे दिया सी और डी। क्लियर है जितनी चीज। चलिए अच्छा, इन पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को भी नाम दे देते हैं भाई, क्या नाम दे, इसको पी और एम नाम दे देते हैं। क्लियर है इतना। चलो अब देखिए जरा इसमें हम क्या करने वाले हैं। अच्छा एक बात आप हमको बताइए जरा कि भाई अगर हम इसको एंगल वन मान ले और इसको एंगल टू मान लेते हैं, ठीक है। देखिए यहां से अगर हम देखें कि भाई एंगल वन और एंगल टू जो है ये दोनों ही कैसे हैं, ये दोनों कैसे होंगे, 90 डिग्री के होंगे। 90 डिग्री के क्यों होंगे, क्योंकि ये दोनों कैसे एंगल्स हैं, angles at the point of contact हमेशा कितने के रहते हैं, वो 90 डिग्री के रहते हैं। क्लियर है जितना। चलो अब देखिए जरा, अगर ये दोनों 90 के हैं तो हम इनको ये भी बोल सकते हैं कि भाई दोनों बराबर होंगे, दोनों बराबर रहने वाले हैं। ठीक है जी, अगर दोनों बराबर हैं और यहां से हम एक और चीज ऑब्जर्व कर सकते हैं कि भाई ये दोनों कैसे एंगल्स हैं, ये दोनों कैसे एंगल्स हैं भाई, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं ये। ठीक है जी, अगर ये दोनों ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं और दोनों बराबर भी हैं तो क्या ये जो पीएम है पीएम एक्ट कैसे करेगी, ये जो पीएम है ये एक्ट एज अ करेगी as a transversal. Alternate interior angles बराबर दे रखे हैं, एक ट्रांसवर्सल भी बीच में से गई हुई है, तो यहां से हम ये बोल सकते हैं कि भाई ए बी, ए बी ये जो टेंजेंट है ये पैरेलल रहेगी किसके, सी डी के। ठीक है जी, तो इस क्वेश्चन में केवल इतना ही था, तो इसी के साथ ये क्वेश्चन समाप्त होता है। तो देखिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो भाई क्या दे रखा है इसमें, prove that the perpendicular at a point of contact to the tangent to a circle passes through the centre. ठीक है, चलो अब देखिए जरा, मान लेते हैं कोई सर्कल है, ये सेंटर मान लिया इसका ओ, टेंजेंट गुजार दीजिए यहां से, ए बी नाम की ये टेंजेंट है हमारे पास में, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को मान लेते हैं एम। अभी के लिए जो इंफॉर्मेशन है वो हमको ये दे रखी है जी। ठीक है, चलो अब देखो इसको करना कैसे है। मान लेते हैं कि भाई let perpendicular to A B, tangent A B लिख लो या फिर लिख लो कि भाई पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है, will passes through, passes through O dash. एक अलग से पॉइंट मान लेते हैं कि भाई अभी के लिए अगर यहाँ पर इस पॉइंट पर हम अगर परपेंडिकुलर डालते हैं तो वो किसी और पॉइंट से पास होगा, हम मान के चल रहे हैं ओ डैश। ठीक है जी, ओ डैश हम मान के चल रहे हैं, आप कुछ भी मान सकते हैं। क्लियर है? तो इस हिसाब से जब हमने ये परपेंडिकुलर माना है इसको, यानी कि ओ डैश एम बी, ये कितना होने वाला है भाई, 90 डिग्री के होने वाला है। इसको इक्वेशन वन मान के चलते हैं। क्लियर है जी। अब देखिए सेंटर हमारा क्या दे रखा है यहाँ पे, सेंटर हमने माना हुआ है ओ, सेंटर ओ है, तो भाई रेडियस कितनी होगी फिर हमारी, रेडियस होगी जी ओ एम। अगर रेडियस ओ एम है और ए बी क्या है, टेंजेंट है, तो यहां बनने वाला जो एंगल होगा, एंगल ओ एम बी, ये कितना होगा, 90 डिग्री का रहने वाला है। दो इक्वेशन, ये दोनों इक्वेशन को अगर हम कंपेयर करेंगे तो देखिए हमको क्या मिलता है, दोनों ही ये 90 90 के हैं, तो ओ डैश एम बी और एंगल ओ एम बी ये कैसे आ जाएंगे, बराबर आने वाले हैं। और ऐसा केवल एक ही सूरत में पॉसिबल है, क्या ये कब पॉसिबल है, जब ओ डैश एम और ओ एम ये दोनों जो करें ना, ये क्या करें, आपस में बराबर रहें या कोइंसाइड कर जाएं।
ठीक है जी, अगर एक के ऊपर एक है, ये अगर कोइंसाइड कर रही हैं तभी इस कंडीशन में ऐसा पॉसिबल है। ठीक है, तो देखिए यहां से क्लियरली देख सकते हैं, ये जो हमने परपेंडिकुलर माना था वो कहां से पास हो जाएगा, ये सेंटर से पास हो जाएगा। क्लियर है जी इतना? चलिए, तो इसी के साथ ये सारे क्वेश्चन इस वीडियो के खत्म होते हैं। तो देखिए सारे क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं इस वीडियो के। मुझे उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको क्लियर रहे होंगे। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है आपका तो आप वीडियो को दोबारा देख सकते हैं। तो इसी के साथ मैं अमित आपसे विदा लेता हूं, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, और पढ़ते रहिए LearnoHub से, क्योंकि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।